नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका pathfinder study point में। तो UPSSSC का जो लोअर सबॉर्डिनेट का एग्ज़ाम हुआ था 15 जुलाई को, तो उसमें आज ये दूसरा मेरा जो है सेशन है जिसमें केवल जो math के बचे हुए क्वेश्चन थे, क्योंकि मैंने पहले वाले वीडियो में math के क्वेश्चंस का सोल्यूशन आपको नहीं दिया था, तो आज इस वीडियो में मैं math के क्वेश्चंस आपको सॉल्व करवाऊंगा। और चूँकि क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हैं, 45 के लगभग क्वेश्चंस आए थे, तो मैंने सभी का सॉल्व जो है पहले से ही लिख रखा है, तो आपको बस जो है देखते जाना है। और आ, मैंने पूरी कोशिश की है कि बहुत अच्छे से उसको सॉल्व करके आपको बता सकें जो है राइट आंसर, लेकिन हो सकता है कहीं अगर कोई गलती हो या कोई और मेथड हो निकालने का, तो उसके अकॉर्डिंग वो कोई दो चार एक दो क्वेश्चंस जो है गलत हो सकते हैं, क्योंकि मैं math का एक्सपर्ट नहीं हूँ, ना मेरा math सब्जेक्ट रहा है, बस मुझे काम चलाऊ math ही आती है, इसको स्वीकारने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन आपके आंसर्स जो है लगभग आपको सभी मिलेंगे इस, इस वीडियो में, इसलिए ज़रूर देखिए और पूरा देखिए। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन था 106 नंबर, इसमें था 1 क्यूब प्लस 2 क्यूब, एक सीरीज़ थी 10 क्यूब तक, जिसका जो है उत्तर कितना है 325 है। तो इसी वे, इसी वैल्यू, तो वैल्यू की जो है 2 क्यूब 4 क्यूब और उसके बाद क्या आएगा 6 क्यूब 8 क्यूब, इस तरह से जो है 20 तक हमको जो है 20 तक का क्यूब निकालना है, यानी सभी सम संख्याओं का क्यूब निकालना है। तो वो कितनी वैल्यू आएगी, 24,200 आएगी। इसको करने के लिए कोई शॉर्ट ट्रिक्स भी होती है, लेकिन वो खैर आ, मैं नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन इसको मैंने डायरेक्ट ही कैलकुलेट कर लिया है, उसके हिसाब से दो चौबीस हज़ार दो सौ जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें एक त्रिभुज दिया हुआ है ए बी सी, जिसमें बी की माप कितनी है 60 जो है, यहाँ पर ये 60 डिग्री है, और सी जो है, सी की जो है 40 डिग्री है। तो ऐसे में जो है <clears throat> और उसमें बात कहा गया है कि <clears throat> डी और ई, ये जो है इसमें से ए डी जो है ये बाइसेक्टर है और ए, ए जो है परपेंडिक, ए पे परपेंडिकुलर है, तो बी सी पर, बी सी जो है, तो इसका जो है मेजरमेंट ई ए डी का क्या निकालना है, तो इसका जो है 10 आ जाएगा मेजरमेंट। तो इसमें किया क्या गया है, आपको जो है ए बी सी में बी और सी की जो है नाप पता है और ए का आपको पता है कि ये 80 डिग्री है। तो सबसे पहले हम जो है ए, ए डी सी निकालते हैं। तो ए डी सी जो है यानी हमको जो है डी वाला कोण निकालना है। तो इसमें डी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, और इसमें 40 और इस 40 जो है दोनों को यानी ए और सी को जोड़ के 180 में से माइनस कर देंगे तो ये एक अस्सी घटा देंगे इसमें तो आपको कोण डी का मान जो है 100 मिल जाएगा। उसके बाद आपके पास कथन है कि ई जो है परपेंडिकुलर है, यानी ई जो है 90 डिग्री का कोण बना रहा है। बी का आपको मान पता है तो 60 और 90 को जोड़ के हम 180 में से अगर घटा देंगे तो हमको बी ए ई का मान पता चल जाएगा। तो इस तरह से जो है बी ए ई में जो है बी ए ई में हम क्या करेंगे 180 में से हम जो हमारे पास दी हुई वैल्यू है, यानी 60 हमारे पास है बी कोण का मान और 90 है हमारे पास ई का मान, तो इसको घटा देंगे तो ये हमारे पास 30 जो है इसका आंसर आ जाएगा। अब हमको जो है ई ए डी यानी ई ए डी ये वाला कोण निकालना है जो क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम जो है बी ए डी में से बी ए ई को घटा देंगे, यानी चा, चा, इसको जो है हम 40 माइनस तीस कर देंगे जो हमने निकाला है, तो हमारा आंसर जो है 10 आ जाएगा यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यदि 20 महिलाएं 100 मीटर लंबी सड़क 10 दिन में बना सकती हैं तो 10 महिलाएं 50 मीटर लंबी सड़क कितने दिन में बनाएंगी। तो जो शॉर्ट का फार्मूला होता है M one D one upon W one बराबर M two D two oblique W two, इसको हम फॉलो करते हैं इसमें। तो हम उसको सारे वैल्यू ले रख देते हैं, बीस गुणे दस बटे सौ बराबर दस, हमको ये डी टू निकालना है और पचास। तो इस तरह से इसको हमको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास डी टू की वैल्यू जो है दस दिन आ जाएगी, यानी जो है दस महिलाएं जो है दस दिन में पचास मीटर सड़क जो है बना सकती हैं। फिर हम अगला सोल्यूशन देखते हैं। यदि ए प्लस एक बटे बी बराबर एक है, बी प्लस एक बटे सी बराबर एक है, और तो हमको सी प्लस ए बटे ए का जो है मान निकालना है। तो ये क्वेश्चन जो है सीधा सीधा जो है एसएससी में आया हुआ है किसी पेपर में, तो ये मैंने वहीं से लिया है इसका सोल्यूशन, आप इसको देख सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें क्या किया गया है, दो इक्वेशन बनाई गई है। पहली इक्वेशन हमारे पास क्या थी, A plus one oblique B बराबर वन, उसको सॉल्व किया गया है तो बी बराबर one oblique one minus A ये मान आ गया है। फिर दूसरी इक्वेशन जो है b plus one upon C बराबर वन को जो है इसमें जो है इसमें b का मान जो है ए इक्वेशन से रख दिया गया है। तो इस तरह से a बराबर one oblique one minus C हमको मिल गया है। अब जो है दोनों की वैल्यू को जो है यहाँ पर रख देते हैं, तो इस तरह से आंसर जो है इसका वन आ जाएगा, जो कि सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तेरह परिणामों का औसत सत्तर है, प्रथम सात का पैंसठ है और अंतिम सात का जो है पचहत्तर है। तो इसमें क्या करेंगे, तेरह परिणामों का योग आपके पास कितना है, तेरह गुणे सत्तर यानी नौ सौ दस हो गया ये। तो ये योग निकल गया। अब हम प्रथम सात परिणामों का योग निकालेंगे। क्या करेंगे इसके लिए, सात को पैंसठ से भाग दे देंगे क्योंकि गुणा कर देंगे क्योंकि प्रथम सात का औसत आपको पता है, योग निकालना है तो सात गुणे पैंसठ बराबर चार सौ पचपन हो जाएगा। फिर इसी तरह से अंतिम सात का हम निकाल लेंगे, सात गुणे पचहत्तर, क्योंकि ये भी हमारे पास दिया हुआ है पचहत्तर औसत, तो ये आ जाएगा पाँच सौ पच्चीस। अब हमको सातवां परिणाम निकालना है तो क्या करेंगे, जो तेरह परिणामों के योग जो 910 है उसमें हम जो है सात और प्रथम सात और अंतिम सात को जोड़ के घटा देंगे तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, सत्तर आ जाएगा। तो इस तरह से <clears throat> इसका आंसर सत्तर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक हज़ार और दो हज़ार के बीच कोई ऐसी संख्या जिसमें से तीस, छत्तीस और अस्सी, जिसे तीस, छत्तीस और अस्सी से विभक्त किया जाए तो प्रत्येक स्थिति में ग्यारह ही शेष बचे। तो इसको करने के कई मेथड हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसके फैक्टर्स निकाल लेते हैं। तो तीस का हम फैक्टर निकालते हैं, दो गुणे तीन गुणे पचास, छत्तीस का जो है two by two into two into three आ जाएगा। और इसी तरह से अस्सी का हम जो गुणनफल निकालेंगे तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे पाँच ये आ जाएगा। अब इसी से हम एलसीएम ले लेंगे तीस, छत्तीस और अस्सी का, तो हमको जो है एलसीएम कितना मिल जाएगा, सात सौ बीस, सात सौ बीस एलसीएम मिल गया। अब जो <clears throat> सात सौ बीस को हम जो है कितनी गुणा करके देखते हैं, अगर हमने दो बार गुणा किया तो हमको कितना मिल रहा है, चौदह सौ चालीस, जो एक हज़ार और दो हज़ार के बीच का है। और ये इसको जो है भाग करने पर हमको रिमाइंडर यानी जो है शेष कितना मिल रहा है, ग्यारह मिल रहा है। तो इस तरह से नंबर जो है चौदह सौ चालीस प्लस ग्यारह बराबर चौदह सौ इक्यावन हो जाएगा, जो कि सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है कि x प्लस चार व्यक्तियों द्वारा x प्लस पाँच दिनों में कार्य किया जाता है, तो x माइनस फाइव व्यक्तियों द्वारा x प्लस बीस दिनों में कितना के कार्य के बराबर है, यानी दोनों कार्य बराबर हैं, तो इनमें x का मान क्या होगा। तो सिंपली इसको समानुपात के नियम से अगर निकालते हैं तो x plus four, x plus five को एक तरफ जो है हम लोग गुणे में लिख देंगे और x माइनस फाइव और x प्लस ट्वेंटी को करेंगे, इसको हम सॉल्व करेंगे आगे फर्दर, तो हमको x का मान बीस मिल जाएगा, तो इसका उत्तर जो है बीस हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, पचास विद्यार्थियों की एक कक्षा में में औसत अंक जो है बहत्तर है, उस विषय में लड़के और लड़कियों के औसत अंक क्रमशः सत्तर और पचहत्तर हैं, तो कक्षा में कुल लड़कों की संख्या क्या होगा। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं कि लड़कों की संख्या x है और लड़कियों की संख्या क्या हो जाएगी, पचास माइनस एक्स हो जाएगी, क्योंकि कुल जो है पचास विद्यार्थी हैं कक्षा में। अब हम कुल अंक जो है कैसे निकालेंगे, तो लड़कों द्वारा जितने भी अंक प्राप्त किए गए हैं कुल और लड़कियों द्वारा प्राप्त किए गए अंक उनको जोड़ देंगे, तो जो कुछ हमारे पास जो है क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो कुल अंक कैसे हम निकालेंगे, क्योंकि हमारे पास औसत अंक दिया हुआ है, और टोटल विद्यार्थी दिए हुए हैं तो 50 गुणे बहत्तर यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद हमको x इंटू सेवेंटी लिख देंगे और लड़कियों की संख्या हमारे पास कितनी है, पचास एक्स जो हमने यहाँ पे जो है निकाली है, उसमें हम पचहत्तर से गुणा कर देंगे। तो इसको अगर हम जब फर्दर सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को, आप इसको आराम से देख लीजिएगा, तो x प्लस थर्टी जो x बराबर जो है थर्टी आ जाएगा यहाँ पर, तो ये इसका जो है आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन का जो है थर्टी हो जाएगा। अब अगला देखते हैं, दो रेलगाड़ियां एक ही समय में अलीगढ़ और दिल्ली से क्रमशः चौदह किलोमीटर प्रति घंटा और इक्कीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से एक दूसरे की ओर रवाना हुई। जहां पर वो एक दूसरे से मिलती हैं तो पता चलता है कि उनमें से एक रेलगाड़ी ने दूसरी रेलगाड़ी की अपेक्षा सत्तर किलोमीटर की अधिक यात्रा की है। तो दोनों स्टेशनों के बीच की दूरी क्या थी? तो सबसे पहले हम जो है क्या करेंगे, दोनों ट्रेनों की चाल में अंतर निकालेंगे। वो कैसे निकालेंगे, दोनों के चालों को माइनस कर देंगे तो सात किलोमीटर पर आवर जो है अंतर आ जाएगा। अब सत्तर किलोमीटर की दूरी सात किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करने में कितना समय लगा, तो सीधे सीधे हम फार्मूले में रख देंगे सत्तर बटे सात, तो दस घंटे का समय लगा। तो अब हमको निकालना है कि दस घंटे में चली गई दूरी कितनी थी। तो दस घंटे में चली गई दूरी के लिए हम चौदह गुणे दस, इक्कीस गुणे दस, क्योंकि दोनों की अलग अलग चाल पे जो दूरी है तय की हुई उसको आपस में जोड़ देंगे, तो 140 प्लस दस तो 350 किलोमीटर की जो है दूरी जो है हमको प्राप्त हो जाएगी। <clears throat> इस तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि ये कोई रैखिक समीकरण है जिसमें two x plus three y बराबर के है और इसका हल क्या है, टू और जीरो है, तो k का मान यहाँ पर क्या होगा ये हमको बताना है। तो सबसे पहले हमको क्या पता है, two x plus three y बराबर के है, ये प्रश्न में ही दिया है। और दो जीरो से अगर हम देखेंगे तो अगर इसका मान हम x बराबर दो और y बराबर जीरो रख देते हैं तो इसको हम सरलीकृत करते हैं तो k का जो है कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो इसका मान जो है यहाँ पर चार हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी त्रिभुज की भुजा बी सी को डी तक बढ़ाया जाता है और ए सी डी बराबर 112 डिग्री, बी बराबर three by four into A, तो बी कोण बी का मान क्या होगा। तो सीधे सीधे पहले इसको हम ड्रा कर लेते हैं। तो हमको पता है ए सी डी यानी ये वाला कोण कितना है, 112 डिग्री है, और बी का मान कितना दिया हुआ है, three by four into x, और ए का मान एक्स है जो हमको पता करना है। तो जो प्रमेय है वो क्या बनेगी, ए सी डी बराबर B A C plus A B C, तो 112 हमको पता है, एक्स का मान नहीं पता है, और बी का जो है मान कितना है, ए बी सी का जो है, तो ये तीन बटे चार एक्स है। अब इसको हम जो है सॉल्व करते हैं तो x का मान कितना आ जाएगा, x का मान 64 आ जाएगा। तो b कितना है, b हमारा थ्री बाई फोर एक्स है, तो इसमें हम जो है x की वैल्यू रख देंगे, यानी three by four into sixty four रख देंगे, जो यहाँ पे सॉल्व किया गया है, तो हमारा मान कितना आ जाएगा, 48 आ जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि दस रुपए का तीन बटे चार भाग सौ रुपए के तीन बटे चार परसेंट से एक्स परसेंट अधिक है तो एक्स का मान क्या होगा? तो सीधा सीधा जो हमको पता है पहले उसको हम लिखते हैं। तो सौ रुपए का तीन बटे चार भाग बराबर कितना है? सौ रुपए के तीन बटे चार परसेंट प्लस और एक्स परसेंट अलग है, उस उस एक्स परसेंट उससे अधिक है, तो उसमें एक्स परसेंट हमने रख दिया। इसको हम जो है सरल करते हैं तो इस तरह से हम जो है इसकी जो है आ, सरल करने पर ये आएगा। उसके बाद जो है पचहत्तर बराबर तीन बटे चार एक्स एक्स प्लस वन आ जाएगा। इसको यहाँ पर हम काटेंगे, पच्चीस आ जाएगा। हंड्रेड माइनस एक्स बराबर हंड्रेड माइनस वन बराबर एक्स आ जाएगा, तो एक्स बराबर हमारा नाइन्टी नाइन आ जाएगा। तो ये आंसर इसका सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी वर्ग के विकर्ण की लंबाई छः अंडर रूट दो सेंटीमीटर है तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा? तो वर्ग का विकर्ण क्या होता है फार्मूला? ए ए अंडर रूट टू होता है, तो इसको सीधे सीधे हमने क्या लिखा, सिक्स अंडर रूट टू, जो हमको पता है विकर्ण के बारे में। तो अगर इसका क्षेत्रफल निकालना है तो ए स्क्वायर निकालेंगे, और यहाँ से क्या है, ए किसके बराबर है, छः के बराबर है, तो सीधे सीधे ए की वैल्यू जो है यहाँ पर रख देंगे, तो सिक्स का स्क्वायर यानी छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इसकी वैल्यू हो जाएगी। ये मैंने पहले से सॉल्व इसलिए कर रखे हैं क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चंस हैं तो ज़्यादा समय ना लगे, क्योंकि अगर इसको वीडियो में ही अगर मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा तो जो है आपको कम से कम डेढ़ घंटे का ये वीडियो बन जाता। अब अगला क्या है, one plus one by A का whole square equal to three हो, तो इसका जो है हमको इस पूरे का मान निकालना है। तो सबसे पहले हमको क्या पता है, हमको ये चीज़ दी हुई है, तो इसको हम लोग जो है सॉल्व करते हैं। स्क्वायर को हम क्या करते हैं, दूसरी तरफ ले जाते हैं, तो यहाँ क्या लग जाएगा, अंडर रूट लग जाएगा। अब दोनों पक्षों का हम जो है क्यूब कर देंगे, तो A A cube plus one upon A cube बराबर under three under root three minus under root three, ये सॉल्व करने पर दस आ जाएगा। तो अब इसका हमको मान पता चल गया है, और यहाँ पर फिर क्या A A A to the power six plus one बराबर जीरो, तो ए ए ए की पावर सिक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। अब इसको हम जो ए की वैल्यू आई है वो जो हमको समीकरण दिया हुआ है उसमें हमको, यानी इसमें हमको जो है ए की वैल्यू पुटअप कर देनी है। तो ए की वैल्यू हम जो है इसको ए को सिक्स बाई फाइव, मतलब सभी को ए के पावर सिक्स की फॉर्म में लिख लेते हैं, आप समझ सकते हैं इसको देख के। उसके बाद हम ए का मान रख देते हैं, जहाँ सभी में माइनस वन रखना है, लेकिन अकॉर्डिंगली जो है उसका जो है उसके स्क्वायर के हिसाब से हम उसको देख सॉल्व करेंगे, तो कुल मिला के जो है ये पूरा पूरा जो है कट जाएगा और यहाँ पर जो है आंसर इसका जीरो आ जाएगा।
आगे हम देखते हैं, एक त्रिकोण दिया हुआ है एबीसी जिसमें ओ क्या है, इसका सेंटर जो है लंब केंद्र है। तो BOC, BOC का मान हमको दिया हुआ है, इसका जो है कितना है 80 है। तो BAC का मान हमको निकालना है, यानी हमको इसका मान यहाँ पर ज्ञात करना है इस कोण का। तो BOC अब हमारे पास 80 दिया हुआ है, तो लंब केंद्र प्रमेय क्या होता है, इसमें हम BOC प्लस कोण ए को जोड़ने पर एक 180 प्राप्त होना चाहिए। अब हमको मान दिया हुआ है BOC का, तो इसमें 80 जोड़ देते हैं, ए हमको निकालना ही है, तो ए बराबर कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 11 अंडर रूट एन बराबर बराबर अंडर रूट 112 प्लस अंडर रूट 143, तो एन का मान क्या है। इजी क्वेश्चन है, अगर आप इसको देखें, बस हमको एक फॉर्मेट में इसको लाना है। तो 11 अंडर रूट एन बराबर हम कैसे लिख सकते हैं, 16 इंटू सात लिख सकते हैं इसको, क्योंकि 16 सत्ती एक सौ बारह होता है, और जो है 343 को कैसे लिख सकते हैं, उनचास इंटू सात। तो हमारा उद्देश्य क्या था कि हम अंडर रूट सात ले आए यहाँ पर। फिर हम इसको अगर सोलह को चार के स्क्वायर के फॉर्म में लिखेंगे तो चार हमारा यहाँ बाहर आ जाएगा। इसी तरह से सात सत्ती उनचास होता है, इसको स्क्वायर को बाहर लिखेंगे तो यहाँ पर सात बाहर आ जाएगा। अब दोनों को जोड़ लेंगे तो सात और चार मिलके यहाँ ग्यारह अंडर रूट सेवन आ जाएगा। इधर हमको ग्यारह एन हमारे पास दूसरी तरफ था, तो ग्यारह से ग्यारह जो है कैंसिल हो जाएगा, अंडर रूट एन बराबर सेवन हो जाएगा, तो एन बराबर कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ए बी और सी मिलकर आधा काम पूरा कर सकते हैं, यानी वन बाई टू काम कर सकते हैं। अगले दो दिनों में बी और सी मिलकर तीन बटे दस कार्य पूरा कर सकते हैं, तब ए अकेला समस्त कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है। तो ए बी और सी का एक दिन का काम हमको कितना हो जाएगा, क्योंकि ये तो आधा काम दिया हुआ है, एक दिन का काम कितना हो जाएगा, एक बटे चार हो जाएगा। इसी तरह से बी और सी का एक दिन का काम कितना हो जाएगा, इसमें भी हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो हमारे पास तीन बटे दस दिया हुआ है, तो थ्री ऑब्लिक ये ट्वेंटी आ जाएगा इसका मान। अब हमको केवल ए का एक दिन का काम निकालना है, तो हमारे पास जो ये आया था और जो ये आया था दोनों को जो है घटा देंगे, एक बटे चार माइनस तीन बटे बीस बराबर इसको हम सॉल्व करेंगे तो एक बटे दस आ जाएगा। तो इस तरह से ए जो है दस दिनों में पूरा काम को जो है कर देगा, यानी हमारा जो है ये दस जो है इसका आंसर सही है। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न संख्याओं में से कौन सी संख्या निन्यानवे से पूरी तरह विभाज्य है। तो इसके कई तरीके हो सकते हैं, लेकिन जो है जो आ, अगर किसी को फार्मूले या जो है कोई ट्रिक नहीं आती है तो आप सबसे पहले जो है तीन से इसका जो है चेक कर लीजिए कि तीन से विभाजित हो रहा है कि नहीं। अगर तीन से विभाजित हो रहा है तो आप उसको फर्दर सॉल्व कीजिए। तो अगर आप निन्यानवे इक्यावन हज़ार पाँच सौ उन्यासी में निन्यानवे से भाग देंगे तो ये पूरी तरह से चला जाएगा और कुछ भी शेष नहीं बचेगा, इसलिए इसका आंसर जो है ए हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। प्रभात ने 12 दिन में एक काम का आधा भाग पूरा कर लिया है, संतोष बचा हुआ काम छः दिन में पूरा करता है, दोनों मिलकर ये काम कितने दिनों में पूरा करेंगे? तो 12 दिन में आधा काम करता है तो पूरा काम कितना करेगा? 24 दिनों में करेगा, सिंपल है। छः दिन में आधा काम संतोष करता है तो पूरा काम कितना करेगा? 12 दिनों में करेगा। तो दोनों मिलकर कितना काम करेंगे? तो इसको हम जो है चौबीस इंटू बारह बटे छत्तीस कर लेंगे तो आठ दिनों में पूरा काम हो जाएगा। अब अगला देखते हैं, रुचिर 20 घंटा किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलकर रुकमा 25 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलकर साइकिल चलाते हुए एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं। यदि वो 48 मिनट बाद एक दूसरे से मिलते हैं तो इनके शुरुआत में कितनी दूरी थी, यानी कितनी दूरी पर ये थे। तो चूंकि दोनों एक दूसरे के समीप आ रहे हैं तो सापेक्ष चाल इनकी कितनी हो जाएगी? 20 प्लस 25, यानी दोनों की हम चाल जोड़ देंगे तो 45 किलोमीटर प्रति घंटा इनकी चाल आ जाएगी। अब इनकी बीच की दूरी कैसे निकालेंगे? चाल गुणे समय, दूरी बराबर चाल गुणे समय। तो दूरी कितनी जो है आप जो है हमको पता चल गई है, सापेक्ष दूरी 45 किलोमीटर है और अड़तालीस मिनट था, तो इसको हम जो है क्या करेंगे, इसको हम घंटे में बदलने के लिए यहाँ पे 60 से भाग कर देंगे। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमको 36 किलोमीटर आंसर इसका मिल जाएगा, जो कि इसका सही आंसर होगा। अगला टू ए पी क्यू बराबर P plus A square minus P minus A का होल स्क्वायर में ए का मान क्या होगा? तो सीधा सीधा इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर का ये फार्मूला लिखा है, तो उसी फार्मूले पर इसको हम खोल लेते हैं, मतलब सरल कर लेते हैं। तो P square plus Q square plus two P Q minus P square minus Q square plus two P Q, ये आ जाएगा। जो है इनमें से जो कुछ सिमिलर है वो सब कट जाएगा। तो इस तरह से जो है आपको टू ए पी क्यू बराबर फोर पी क्यू आ जाएगा, टू ए बराबर फोर आ जाएगा, ए बराबर फोर बाई टू आ जाएगा। तो इस तरह से इसको और सॉल्व करेंगे तो ए बाई टू जो है फाइनली ए बराबर दो आ जाएगा, जो इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स का मान क्या होगा जिसमें व्यंजक एक्स आठ एक्स प्लस बारह और चौदह एक्स माइनस छः बराबर हो, यानी ये इसके बराबर है। तो सीधा सीधा यही लिख लेते हैं, आठ एक्स प्लस बारह बराबर चौदह एक्स माइनस छः। अब क्या करेंगे, छः एक्स बराबर अट्ठारह जो है इसको सॉल्व करने पर आ जाएगा और एक्स बराबर इसका मान तीन आ जाएगा। <clears throat> <clears throat> आपको कहीं पर भी कोई ऐसी चीज़ लगे कि जो है मेरे, मैं आपको गलत बता रहा हूँ तो आप इसको स्वयं भी सॉल्व करिएगा, क्योंकि मैंने पहले भी कहा है कि मैं math का एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ मैं इसको जो है सही से सॉल्व करने की। फिर three under bracket six minus two x का वर्ग क्या होगा, यानी इसको हमको वर्ग करना है तो इसको हम लिख लेते हैं। इसका हम पहले इसको हमने खोल लिया अभी वर्क करने से पहले, तो छः त्रिक अट्ठारह आ गया और माइनस सिक्स एक्स आ गया। अब इसका हम जो है इस पर स्क्वायर का चिन्ह लगाते हैं, इसको हम सॉल्व करते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर वाले फार्मूले से, तो तीन सौ चौबीस प्लस छत्तीस x square minus eighteen into six x into two. अब इसको हम आगे सॉल्व करते हैं तो छत्तीस एक्स स्क्वायर माइनस दो सौ सोलह एक्स और प्लस तीन सौ चौबीस, और हमको यहीं तक सॉल्व करना है क्योंकि आंसर जो है इसी फॉर्मेट में दिया है, तो इसका डी आंसर जो है ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का देखते हैं, यदि एक दुकानदार चार सौ पचास रुपये में एक वस्तु को बेचता है जो छह सौ रुपये के चिन्ह में चिन्हित है, तो वह कितने छूट की पेशकश कर रहा है। तो अंकित मूल्य कितना है उसका, यानी जो है जो उस पर प्रिंटेड रेट है वो छः सौ रुपये है, लेकिन वो बेच कितने में रहा है चार सौ पचास की, यानी वो छूट कितनी दे रहा है छः सौ माइनस चार सौ पचास, यानी वो सौ सौ रुपये की छूट दे रहा है। सॉरी, ये यहाँ पर जो है डेढ़ सौ रुपये की छूट दे रहा है, ये गलत लिख गया है, तो डेढ़ सौ रुपये की छूट दे रहा है। तो अब हम छः छूट का प्रतिशत निकाल देते हैं, तो छः सौ जो है ऑब्लिक में आ जाएगा, एक सौ पचास बटे छः सौ गुणे सौ प्रतिशत निकालने के लिए, तो पच्चीस प्रतिशत की वो जो है छूट दे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 648 किलोमीटर की गति से यात्रा करते हुए एक एक्सप्रेस ट्रेन राजधानी ट्रेन से 12 घंटे अधिक समय लेती है। यदि राजधानी ट्रेन की गति दोगुनी कर दी जाए तो वह राजधानी की तुलना में 6 घंटे कम समय लेगी। राजधानी ट्रेन की गति निकालनी है इसमें, तो नहीं पता है तो पहले हम इसको मानते हैं कि माना राजधानी एक्स की चाल एक्स है और एक्सप्रेस जो गाड़ी है उसकी जो है वाई किलोमीटर पर आवर चाल है। अब टाइम बराबर डिस्टेंस ऑब्लिक स्पीड सीधा फार्मूला होता है, तो हम दोनों की जो है पहले लिख देते हैं, तो 648 ऑब्लिक वाई, 648 ऑब्लिक एक्स और बराबर 12, क्योंकि टोटल जो है समय जो है 12 घंटे ले रही, ज़्यादा 12 घंटे ज़्यादा ले रही है, तो one oblique Y minus one oblique X, तो बारह बटे छः सौ अड़तालीस आ जाएगा और बराबर आ जाएगा फाइनली एक सौ चौवन। तो इसको हम समीकरण एक मान लेते हैं। अब हम दूसरी कंडीशन देखते हैं कि जब ट्रेन की जब एक्सप्रेस ट्रेन की चाल को दुगना कर दिया गया तो क्या कंडीशन आएगी, उसी तरह से हम फार्मूला लेते हैं। यहाँ पर दुगना कर दिया गया चाल को और तब जो है छः घंटा पहले पहुंच जाती है। तो इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो इस तरह से हमको ये इक्वेशन नंबर टू मिल जाएगी। इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को हम जोड़ देंगे आपस में, तो one oblique Y minus one oblique two Y बराबर एक बटे चौवन प्लस एक बटे एक सौ आठ। इसको हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास वाई की चाल यानी एक्सप्रेस ट्रेन की चाल कितनी आ गई, 18 किलोमीटर प्रति घंटा आ गई। अब हमको राजधानी की चाल निकालनी है, तो जो सबसे पहले हमने देखा था वन ऑब्लिक एक्स बराबर एक बटे अट्ठारह माइनस एक बटे चौवन, तो इसको हम दो बटे चौवन जो है इसको सॉल्व करके लिख लेंगे। एक बटे एक्स बराबर एक बटे सत्ताईस आ जाएगा, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा, सत्ताईस किलोमीटर पर आवर। तो इसका ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट ट्रेन देखते हैं, एक कार 70 किलोमीटर प्रति घंटा से एक निश्चित दूरी तय करती है और 30 किलोमीटर प्रति घंटा से वापस आ जाती है, यानी दूरी उतनी थी तो पूरी यात्रा की औसत गति बताइए। तो जब दूरी समान थी तो औसत चाल हमको निकालनी है, तो two X Y oblique X plus Y, इसमें क्या है, एक्स जो है पहली चाल थी और वाई जो है दूसरी चाल थी, एक जो है शॉर्टकट फार्मूला है। तो अब इसको हम इस पे जो है हमने मान जो है सारे रख दिए, तो ये कितना आ जाएगा चार सौ बीस बटे सौ, और फाइनली जो है ये चार बयालीस किलोमीटर प्रति घंटा इसकी स्पीड आ जाएगी। यदि दो अंकों की संख्या का दहाई अंक इकाई अंक से सात अधिक है और यदि हम संख्या में से तिरसठ घटाएं तो प्राप्त नई संख्या के अंकों में अदला बदली कर बनी है, तो संख्या का पता लगाएं। तो देखिए इसको x मान के भी इसको हल किया जा सकता है, लेकिन अगर आप जो है ऑप्शन से डायरेक्ट करना चाहें तो भी हो सकता है। इक्यासी जो है अगर इसमें से आप तिरसठ घटाएंगे तो आपको जो है अट्ठारह मिलेगा, और अट्ठारह को अगर आप उलट पुलट कर देंगे यानी जो है आठ एक कर देंगे तो आपको इक्यासी मिल जाएगा। तो आपका इस तरह से आंसर ये वेरीफाई हो गया कि ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो ऐसी संख्याएं पता करो जिनका माध्य अनुपात 16 है और थर्ड तृतीय अनुपात 1024 है। तो ये सेम जो है सीजीएल में आया हुआ क्वेश्चन है एसएससी में। तो इसमें अगर हम मान लेते हैं कि three numbers A B C are in proportion if B square बराबर ए सी, तो B is mean proportion and C is the third proportion. तो मीन प्रोपोर्शन जो है न एक्स और वाई का कितना आ जाएगा, 16 है इसमें। तो इसको देखिए यहाँ सॉल्व किया गया, एक्स वाई बराबर 16 के स्क्वायर बराबर दो सौ छप्पन, ये पहला समीकरण लिया है। अब तीसरा प्रोपोर्शन 1024 दिया है, तो वाई स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, एक्स इंटू एक हज़ार चौबीस, ये दूसरा क्वेश्चन। आप जो है सब्सटीट्यूट कर देंगे एक्स, एक्स की वैल्यू को इक्वेशन एक और इक्वेशन दो, तो जो है हमको क्या मिल जाएगा, इस तरह से अगर इसको सॉल्व करेंगे तो हमको आंसर जो है इसका चार मिल जाएगा। और चार और चौंसठ को, कि चौंसठ हम पहले ही निकाल चुके हैं, तो इसमें चार और चौंसठ ये बी वाला आंसर जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। एक ऐसे चाप की लंबाई निकालें जिसका केंद्रीय कोण कितना है, 45 डिग्री है और वृत्त की त्रिज्या 28 सेंटीमीटर है। तो इसको कैसे साफ करेंगे, चाप की लंबाई कितनी हो जाएगी, टू पाई आर थीटा अपान तीन सौ साठ, यहाँ पर ये जो है कोण है, तो पाई का मान बाईस बटे सात रख देंगे, आर हमको त्रिज्या दी हुई है अट्ठाईस और कोण हमारे पास 45 डिग्री है, इसको हम इक्वेशन में रख देंगे तो हमारे पास जो है 22 सेंटीमीटर इसका जो है ऑप्शन आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, N nine minus three x minus seventeen minus ten बराबर एक हो तो इसमें x का मान हमको निकालना है कि x का मान क्या होगा। तो ये क्वेश्चन जो है सिंप्लीफिकेशन का है, आप सीधे सीधे वैल्यूज लिख लीजिए। Nine minus three x minus सत्रह एक्स माइनस टेन बराबर वन ये दिया हुआ है, इसको आप जो है ब्रैकेट को हटा दीजिए। नाइन तो यहाँ माइनस के कारण यहाँ पर प्लस हो जाएगा, सेम बाकी चीज़ें हो जाएंगी। अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो माइनस माइनस के तीन एक्स माइनस सत्रह एक्स हैं तो ये बीस एक्स हो जाएगा और दस और नौ मिलके उन्नीस हो जाएंगे, बराबर वन आ जाएगा, बीस एक्स बराबर अट्ठारह आ जाएगा। अट्ठा अब x का जो है अट्ठारह बटे बीस यानी नौ बटे दस जो हमारे पास क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो इसका आंसर नाइन अब्लिक टेन हो जाएगा। फिर काम समय चाल समय क्वेश्चन आ गया, किसी काम को तीस दिन में ए कर सकता है जबकि बी सी काम को चालीस दिन में कर सकता है, ए और बी मिलकर काम को कितने दिन में करेंगे। तो जो हमने फार्मूला पहले किया था, तो ए और बी मिलकर काम करेंगे, A into B oblique A plus B, तो तीस गुणे चालीस और नीचे तीस प्लस चालीस एक सौ बीस बटे सात, तो इसका जो है जो हम इसको भिन्न में सॉल्व करेंगे तो सत्रह से एक बटे सात दिन आ जाएगा, जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सोलह हज़ार आठ सौ में न्यूनतम कौन सी संख्या घटाई जाए कि एक वह पूर्ण वर्ग बन जाए। तो इसके लिए हम जो है सबसे पहले सोलह हज़ार आठ सौ जो है इसको इसका जो है अंडर रूट निकालते हैं, लमसम में निकाल लेते हैं। तो ये लमसम में जो है एक सौ उनतीस आ गया, बिल्कुल करेक्ट नहीं है लेकिन इसके आगे दशमलव में आएगा। तो एक सौ उनतीस हमने निकाला, एक सौ उनतीस का हमने वर्ग किया तो एक सौ छाछठ प्लस इकतालीस, एक सौ छाछठ इकतालीस आ जाएगा। अब इसको जो हमारे पास संख्या दी गई है सोलह हज़ार आठ सौ, उसमें से घटा देंगे तो एक सौ उनसठ जो है इसमें से कम हो जाएगा। इस तरह से एक सौ उनसठ इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं एक और बीस के बीच अभाज्य संख्याओं का औसत क्या है। तो सारी अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं वो होती हैं जो स्वयं से या जो है उनके द्वारा कटें। तो अब एक और बीस के बीच दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस ये अभाज्य संख्याएं होती हैं। इनको हमको लिख लिया और औसत निकाल लिया। इनकी जितनी गिनती है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, तो आठ से हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ जाएगा सतहत्तर बटे आठ। इसको जो है भिन्न में सॉल्व कर लेंगे तो इसका जो है बी आंसर यानी नाइन नौ सही पाँच बटे आठ जो है करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं किसी परीक्षार्थी को परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए कितने अंक चाहिए थे, चालीस अंक प्राप्त करने हैं और वह एक सौ अस्सी अंक प्राप्त करता है के बराबर अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। तो परीक्षा में पूर्णांक कितने थे, मतलब ये है कि चालीस परसेंट वो प्राप्त करता है, उसके बावजूद भी अगर वो एक सौ अस्सी प्राप्त करता तो प्राप्त करके भी वो अनुत्तीर्ण हो जाता है, यानी जो है उसको एक सौ अस्सी प्लस एक सौ अस्सी बराबर चालीस परसेंट, ये हमारे पास जो है एक, एक जो है शुरुआती इन्फॉर्मेशन हो गई। तो इससे हम चालीस परसेंट निकाल लेते हैं, चालीस परसेंट आ जाएगा तीन सौ साठ, तो सौ परसेंट कितना हो जाएगा पूर्णांक, यानी तीन सौ साठ बटे चालीस इंटू सौ, यानी नौ सौ जो है इसका पूर्णांक होना चाहिए था।
एक वर्ग की प्रत्येक भुजा को 10 परसेंट बढ़ाया जाता है तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है? भुजा का स्क्वायर होता है। तो क्षेत्रफल में वृद्धि कितनी होगी? क्योंकि 10 परसेंट बढ़ा रहे हैं और 10 परसेंट प्लस दस परसेंट बराबर दस गुणे सौ बटे सौ तो ये 20 प्लस एक बराबर 21 परसेंट की उसमें वृद्धि हो जाएगी। किसी कॉलेज में एक बटे पाँच लड़कियों और एक बटे आठ लड़कों ने एक सामाजिक शिविर में भाग लिया। कॉलेज में कुल छात्र, कुल कितने छात्रों ने शिविर में भाग लिया? तो हमारे पास दोनों का जो है वो रख भाग कितना है, वो टोटल का वो दिया हुआ है। तो दोनों के अगर भागों का योग करें तो एक बटे पाँच, एक बटे आठ जो लड़के लड़कियों का भाग है, इसको हम जो है जोड़ लेते हैं तो तेरह बटे चालीस आ जाएगा, जो हमारे आंसर जो है सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। फिर किसी गोलक का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल नाइन पाई वर्ग सेंटीमीटर है तो उसका आयतन कितना होगा? तो गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है? Four pi are square. अब फोर पाई आर स्क्वायर बराबर हमारे पास कितना दिया हुआ है? नौ वर्ग, नौ पाई दिया हुआ है, उसका मान दिया हुआ है पृष्ठीय क्षेत्रफल का। तो आर बराबर कितना हो जाएगा? पाई पाई यहाँ कैंसिल हो जाएगा, तो आर बराबर तीन बटे दो आ जाएगा। और फिर ये हमारे पास आर की वैल्यू आ गई। अब हमको आयतन निकालना है, तो आयतन का फार्मूला होता है four by three pi r cube. इसमें हम जो है आर की वैल्यू रख देते हैं तो ये नौ बटे दो पाई आ जाएगा, तो नौ बटे दो पाई सेंटीमीटर क्यूब जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, कुछ आदमी किसी काम को साठ दिनों में पूरा कर लेते हैं। यदि उस काम को में पर आठ आदमी और लगा दिए जाएं तो वो काम दस दिन पहले पूरा हो जाता है। तो बताइए मूलतः कितने आदमी काम पर लगाए गए थे? तो सबसे पहले मान लेते हैं कि शुरुआत में एक एक्स आदमी थे, तो इसको एक्स गुणे साठ यानी साठ दिनों में पूरा करते हैं, और बाद में आठ आदमी और लगा दिए तो एक्स प्लस आठ इंटू पचास। अब इसको हम इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं तो एक्स बराबर चालीस आ जाएगा, जो कि आपका सही आंसर हो जाएगा। तीन संख्याओं में से पहली संख्या दूसरी संख्या की दोगुनी है और दूसरी संख्या तीसरी संख्या की दोगुनी है, तो और संख्याओं का व्युत्क्रम यानी अगर उसको पलट के लिखें तो सात बटे बारह है, तो वो संख्याएं बताइए। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं कि माना दूसरी संख्या x है तो पहली संख्या उसकी दुगुनी है यानी टू एक्स हो जाएगी, और तीसरी संख्या क्या हो जाएगी, उसकी आधी यानी एक्स बाई टू हो जाएगी। अब इनका व्युत्क्रम कर लेते हैं यानी हम भिन्न को पलट लेते हैं तो one by x, one oblique two x और टू बटे एक्स ये आ जाएगा। अब इनका औसत हम निकाल लेते हैं क्योंकि इनका औसत जो है व्युत्क्रम का औसत हमको दिया हुआ है, तो one by x, one oblique two x और टू बटे एक्स बटे तीन लिख लेते हैं। अब औसत हमारे पास सात बटे बारह दिया हुआ, इधर कितना आ जाएगा सात बटे छः एक्स आ जाएगा, सात सात को कैंसिल कर देंगे, छः एक्स बराबर बारह, तो एक्स बराबर दो आ जाएगा। तो ये दूसरी संख्या हमको प्राप्त हो गई। अब पहली संख्या उसकी दुगुनी थी तो दो गुणे चार हो गया, तीसरी संख्या आधी थी तो x बराबर एक हो गया, तो चार दो एक, ये बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा।
21 सेंटीमीटर ऊंचे 5 सेंटीमीटर आधार की त्रिज्या वाले लंब वृत्तीय बेलन का आयतन कितना होगा? तो सबसे पहले बेलन का आयतन का फार्मूला हम देखते हैं। पाई आर स्क्वायर एच होता है, जहां पर एच जो है इसकी हाइट होती है। पाई का मान रख देते हैं बाईस बटे सात, पाँच गुणे पाँच गुणे इक्कीस इसको लिख लेते हैं आर स्क्वायर की जगह। तो बाईस गुणे पच्चीस बटे गुणे तीन, इसको हम सॉल्व करते हैं तो पाँच सौ पचास गुणे तीन, तो ये सोलह सौ पचास सेंटीमीटर क्यूब जो है इसका आंसर डी जो है बिल्कुल सही होगा। एक रेलगाड़ी 250 मीटर लंबी है, यदि रेलवे लाइन के बगल में स्थित एक वृक्ष को पार करने में 50 सेंटीमीटर 50 सेकंड का समय लेती है तो उसकी गति कितने किलोमीटर प्रति घंटा है? तो गति बराबर दूरी बटे समय, इसी बेसिक फार्मूले पे चलते हैं। तो 250 बटे 50 बराबर 5 मीटर पर सेकंड उसकी जो है गति आ गई, लेकिन ये गति किसमें है? <clears throat> मीटर पर सेकंड में है, और पूछा किसमें गया है? किलोमीटर प्रति घंटे में। तो इसको सीधे अट्ठारह बटे पाँच से हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 18 किलोमीटर प्रति घंटा जो है इसकी रफ्तार आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है और उनका जो मासपा यानी महत्तम समापवर्तक पंद्रह है, तो दोनों संख्याओं का योग क्या होगा? अनुपात तीन बटे चार दिया गया है, मासा पंद्रह दिया गया है, तो संख्याएं कैसे निकालेंगे? क्योंकि मासा दिया है और तो उनको हम जो है उनके जो है अनुपात से गुणा कर देंगे, तो तीन गुणे पंद्रह बराबर पैंतालीस आ जाएगा। और दूसरा जो है दूसरी संख्या का अनुपात कितना है? चार है, उसको मासा से गुणा कर देंगे तो वो आ जाएगा साठ। तो इस तरह से पैंतालीस और साठ आ जाएगा। अब संख्याओं का योग पूछा गया है तो पैंतालीस और साठ को जोड़ देंगे तो हमको एक सौ पाँच जो है प्राप्त हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक त्रिभुज है ए बी सी जिसमें बी और सी के आंतरिक द्विभाजक बिंदु बी पर मिलते हैं, यानी ओ पर मिलते हैं। तो यहाँ पर ओ पर आंतरिक द्विभाजक बिंदु मिल रहे हैं। ए का मान 80 दिया हुआ है और बी ओ सी, तो हमको बी ओ सी निकालना है, यानी हमको इस कोण का मान निकालना है यहाँ पर। तो बी ओ सी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसका जो फार्मूला होता है तो उसके लिए 90 प्लस एक बटे दो और कोण ए, जो कोण ए का मान हमको दिया हुआ है, मान हम रख देते हैं 90 plus one by two into eighty, तो इस तरह से इसका मान जो है 130 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें से हमको कौन सी संख्या जो है इसमें से गलत है इस क्रम में, ये हमको पता करना है। तो इसको हम देखते हैं खास पैटर्न फॉलो कर रहा है कि सभी संख्याओं को चार से भाग करने पर अगली संख्या प्राप्त हुई। जैसे पहली संख्या क्या है आपके सामने, चालीस हज़ार नौ सौ साठ है, उसको हमने चार से भाग किया तो कितना मिला, दस हज़ार दो सौ चालीस। जो आपके पास ये संख्या है दस हज़ार दो सौ चालीस। अब दस हज़ार दो सौ चालीस को चार से भाग किया तो पच्चीस साठ मिला। अगली संख्या पच्चीस साठ को हमने चार से भाग किया तो छः सौ चालीस मिला, जो ये संख्या है। अब 640 को चार से भाग करने पर 160 आना चाहिए, लेकिन प्रश्न में क्या दिया है, 200 दिया है, तो गलत है। तो 200 ही हमारा इसमें जो है, यानी हमारा 200 जो है इसका जो है सही आंसर होना चाहिए। 200 की जगह पर जो है 640 की जगह पर, सॉरी 640 गलत है क्योंकि 640 की जगह पर 200, तो यहाँ पर क्या है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर 200 होगा क्योंकि हमको गलत संख्या बतानी थी तो 200 जो है गलत है। यहाँ पर आना कितना चाहिए था, 160 होता तो ये सीरीज जो है फॉलो होती जो है, क्योंकि 160 में अगर आप 4 से भाग करेंगे तो आपको अगली संख्या यानी 40 मिलेगी, 40 को फिर भाग करेंगे 4 से तो आपको जो है 10 मिल जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, 200। अब आखिरी के दो क्वेश्चन बचे हैं उसको देख लेते हैं जल्दी से। निम्नलिखित का सरलीकृत मान क्या है, तो इसका आपको मान निकालना है। तो इस इक्वेशन को आप सॉल्व करिए जो है, इसको जो है इस तरह से सॉल्व किया जा सकता है, कुछ कठिन नहीं है, बस देखने में थोड़ा बड़ा लग रहा है। तो आपको जो यहाँ पर जो है इस जगह डिवाइड के बगल में दिया हुआ है, इसको आप जो है नीचे बटे में इसके ले आएंगे तो आगे इसका सॉल्व देख लीजिए। इस तरह से हम बटे में ले आए, इसको हमने जो है जो भी चीज़ें कैंसिल हो रही हैं उसको कर लिया और ये हमारे आंसर में दिया हुआ है। तो इस तरह से इसका जो है सी आंसर जो है इसका ये सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से जितने भी math में क्वेश्चंस आए थे वो हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। पूरी कोशिश की है मैंने कि जितना ज़्यादा शुद्धता से आपको बता सकूं, लेकिन मैं मैंने पहले भी कहा कि मैं मैं math का बहुत बड़ा जानकार नहीं हूं, तो मैंने किसी और की हेल्प लेके भी इसको सॉल्व कराया है। तो आशा करता हूं कि आपको जो है समझ में आ गया होगा। जहां नहीं समझ में आएगा आप वहां पर खुद समझने की कोशिश करिएगा। और उम्मीद करता हूं कि लगभग सभी आंसर सही होंगे, एक दो अगर कहीं गलत होते हैं तो हो भी सकते हैं, Answer की से देखा जाएगा उसको मिला के। तो आज के लिए अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।